मुख्यमंत्री Nitish Kumar का आज तीसरा सोमवार का janta darbar है। इस माह के लास्ट सोमवार को janta darbar में पहुंच रहे हैं। कई समस्या लेकर लोग फरियादी जो है वो दूर दराज इलाकों से पहुंचते हैं, जिनके रजिस्ट्रेशन के नंबर आ चुके हैं उन्हें janta darbar में बुलाया जाता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज दो दर्जन से अधिक विभागों की समस्या जो है मुख्यमंत्री सुनेंगे और इस खबर को हम आपको विस्तार से बताएंगे कि आखिर कौन-कौन विभाग की समस्या आज दो दर्जन से अधिक रहेंगी, क्योंकि मुख्यमंत्री के janta darbar का आज सोमवार है और सोमवार के आखिरी, मतलब इस महीने के आखिरी janta darbar लगा रहे हैं, क्योंकि वो मुख्यमंत्री Nitish Kumar यात्रा पर रहेंगे पंद्रह दिनों तक, इसलिए उस बीच में janta darbar नहीं होंगे। ये तमाम चीजें जानकारी हम आपको विस्तार से बताते हैं कि किस-किस विभागों से जुड़ी हुई मुख्यमंत्री आज सुनेंगे, क्योंकि दो दर्जन से अधिक उन्हें आज समस्याएं सुनने हैं, तो काफी संख्या में फरियादी जो है इस विभाग से जुड़ी हुई लोग पहुंचेंगे। जनता के दरबार में मुख्यमंत्री Nitish Kumar कार्यक्रम माह के तीसरे सोमवार के लिए तय होंगे। दो दर्जन से अधिक विभागों से जुड़ी हुई समस्या सुनेंगे। इस दौरान कई विभाग के वरिष्ठ पदाधिकारी भी मौजूद रहेंगे। मुख्यमंत्री जिन विभागों की समस्या सुनेंगे उनमें ग्रामीण विकास विभाग, कार्य पंचायती राज विभाग, ऊर्जा विभाग, पथ निर्माण विभाग, लोक स्वास्थ्य अभियंता एवं कृषि सहकारिता, पशु एवं मत्स्य, जल संसाधन, लघु एवं जल संसाधन, गन्ना उद्योग विभाग और परिवहन, आपदा प्रबंधक, पर्यावरण एवं वन एवं जलवायु परिवर्तन योजना एवं विकास, पर्यटन, भवन निर्माण, सूचना एवं जनसंपर्क विभाग, तमाम इन समस्याओं दो दर्जन से अधिक जो विभाग की जो समस्याएं हैं वो सुनेंगे आज मुख्यमंत्री के janta darbar में सुनी जाएगी। और तमाम मंत्री वहां हर विभाग के मौजूद रहेंगे, हर विभाग के अधिकारी वहां मौजूद रहेंगे और जो भी जिस विभाग से जुड़ी हुई समस्याएं होंगी, चाहे वो स्वास्थ्य विभाग के हो या जलवायु की समस्या हो, पथ निर्माण विभाग की समस्या हो या जल संसाधन विभाग की समस्या हो या वाणिज्य विभाग की समस्या हो या गन्ना विभाग की समस्याएं हो, तमाम विभाग के पदाधिकारी वहां मौजूद रहेंगे और उनसे जो जुड़ी हुई समस्याएं होंगी उस पदाधिकारी को जरूरत पड़ी तो फटकार भी मुख्यमंत्री लगाते हैं। तो कह सकते हैं कि आज दो दर्जन से अधिक जो है विभागों की समस्या मुख्यमंत्री janta darbar में शुरू हो गई है। लोग फरियादी पहुंचना भी शुरू कर चुके हैं। तो ये तस्वीर देखिए कि किस तरीके से लोग वहां काफी संख्या में आज पहुंचे। अब देखना होगा कि मुख्यमंत्री के janta darbar में किस किस तरह की समस्या लोग जो है फरियादी पहुंचते हैं। पल पल की अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए आप बने रहे The HD News के साथ और देखते रहें।